हेलो दोस्तों, नमस्कार। आप सबका स्वागत है हमारे चैनल पर। मैं हूं rajan mahajan और आप आज पढ़ने वाले हैं हिंदी के महत्वपूर्ण 30 ऐसे लेखक और उनकी पुस्तकों के बारे में जो कि एग्जाम की दृष्टि से बहुत महत्वपूर्ण है और सभी के सभी जो टॉप 30 हमारी पुस्तकें और उनके लेखक से संबंधित हैं, ये एग्जाम में आए हुए हैं प्रीवियस ईयर में। तो इसको हम एक एक करके आज देखेंगे और टॉप 30 जो हमारे लेखक हैं उनकी रचना क्या है और उनको हम लोग कैसे समझ सकते हैं बहुत जल्दी, क्योंकि एग्ज़ाम में पुस्तकें ज़रूर पहुंची जाती हैं, चाहे आप कोई भी एग्ज़ाम हो, यूपी टेट हो, सुपर टेट हो, यहाँ तक कि यूपीएसआई, एसएससी जीडी जो भी एग्ज़ाम हो उसमें हिंदी के जो कवि हैं उनकी रचनाएं पूछी जाती हैं और ये इतिहास से भी संबंधित हो जाती हैं, करंट से भी। तो आप इसको याद रखेंगे। चलिए मैं स्टार्ट करता हूँ और एक एक करके पुस्तकें और उनके लेखकों के बारे में हम लोग जानते चलते हैं। सबसे पहले है Godan. Godan आप लोगों में से जो भी ट्वेल्थ में हम लोग हिंदी पढ़ते हैं उसमें Godan का जिक्र होता है और मुंशी प्रेमचंद की ये बहुत फेमस कृति है, ये रचना है Godan, जो कि एक ग्रामीण जीवन पर आधारित है और उन्होंने मुंशी प्रेमचंद ने ग्रामीण जीवन पर अपनी बहुत सारी ऐसी कृतियाँ लिखी हैं जो उनको एक अलग कवि के नाम से उपन्यास सम्राट बोला जाता है। उनको उपन्यास बहुत सारे लिखे हुए हैं, तो उनकी रचना कौन सी है? मुंशी Godan. नेक्स्ट देखेंगे, ये सभी मिक्सअप हैं, आधुनिक से, प्राचीन से, मध्यकालीन इतिहास से, सभी से संबंधित है, एग्जाम में आए हुए हैं, सबका सीक्वेंसली नहीं है। जैसे इसमें नंबर सीक्वेंस ऊपर नीचे हो गया है। अब नंबर एक से हम लोग पढ़ेंगे अकबरनामा। ये अबुल फजल थे इसके लेखक और ये अकबर के नवरत्नों में से एक थे। अबुल फजल के द्वारा अकबरनामा लिखा गया। ये अकबरनामा ये अकबर के जीवनी थी और इस पर उनके जीवन के विभिन्न पहलुओं पर प्रकाश डाला गया है। दूसरा है हमारा अष्टाध्यायी, जो एक कृति है, इसके जो रचनाकार हैं वो पाणिनि हैं, आचार्य पाणिनि जिनको बोला जाता है। ये व्याकरण के जन्मजात, व्याकरण के जो रचयिता हैं और इन्होंने अपनी एक कृति लिखी है, दूसरी अष्टाध्यायी। तीसरी है इंडिका, ये बहुत ज़्यादा एग्जाम में आती है। इंडिका भी UPSSSC PET का एग्जाम हुआ तो उसमें पूछा गया था कि इंडिका किसकी रचना है, तो मेगास्थनीज की। और मेगास्थनीज आप जानते हैं कि ये यूनानी जो हमारे देश में लोग आए थे उनमें से एक थे और मेगास्थनीज, सेल्यूकस निकेटर, ये सभी के सभी हमारे देश पे आए हुए हैं और इन्होंने आकर के भारत के बारे में लिखा है। और ये पुस्तक है मेगास्थनीज की जिसमें इंडिका, इंडिया के बारे में लिखा गया है। नेक्स्ट है चौथी जो कृति है वो कामसूत्र वात्स्यायन एक कवि थे, एक रचनाकार थे, उन्होंने कामसूत्र नाम से एक पुस्तक लिखी, ये एग्जाम में बहुत ज़्यादा पूछी जाती है, कामसूत्र वात्स्यायन, ये संस्कृत की कृति है। और नेक्स्ट है राजतरंगिणी कल्हण, ये कश्मीर का इतिहास है बारहवीं शताब्दी तक का, और उसमें राजतरंगिणी कल्हण ने कश्मीर के विभिन्न वंशों के बारे में और वहाँ के इतिहास के बारे में बताया हुआ है। नेक्स्ट है स्पीड पोस्ट, ये कई बार जो आधुनिक समय में हमारे करंट अफेयर्स में करंट की जो कृति है वो स्पीड पोस्ट शोभा डे करके एक हमारी रचनाकार है, उन्होंने स्पीड पोस्ट नाम से एक अपनी कृति लिखी हुई है। सातवां आईने अकबरी, अबुल फजल, ये भी अकबरनामा का एक पार्ट था आईने अकबरी। अकबरनामा वैसे तीन पार्ट में लिखा गया है और उसका एक पार्ट है आईने अकबरी, इसके भी रचनाकार थे अबुल फजल। डिवाइन लाइफ, शिवानंद करके एक लेखक हैं, उन्होंने डिवाइन लाइफ नाम से पुस्तक लिखी और लाइफ डिवाइन एक कृति है दूसरी जो अरविंद घोष ने लिखी हुई है, लाइफ डिवाइन जिसको अरविंद घोष ने और डिवाइन लाइफ शिवानंद जी ने। नेक्स्ट है इंटरनल इंडिया, ये इंदिरा गांधी जी ने लिखी है। इंटरनल इंडिया मतलब भारत के अंदर का, अंदर भारत, अंदर के भारत की कहानी इन्होंने बताई इंटरनल इंडिया में। ये काफ़ी प्रचलित इनकी पुस्तक है इंदिरा गांधी जी की। माई ट्रुथ, ये भी एक दूसरी कृति है इंदिरा गांधी जी की, जिसमें उन्होंने अपने समय की, अपने समय की कई घटनाओं के बारे में इसमें लिखा हुआ है। मिलिंद पन्हो और नागसेन, मिलिंद पन्हो एक, मिलिंद और एक जैसे कि बौद्ध भिक्षु थे कोई, उनके बीच का ये वार्तालाप है मिलिंद पन्हो में बताया गया है और ये इसके रचनाकार है नागसेन। नेक्स्ट है शाहनामा। शाहनामा एक फिरदौसी कवि थे, उन्होंने शाहनामा नाम से एक कृति लिखी हुई है। अगला है बाबरनामा। बाबरनामा ये अपनी खुद की रचना बाबर ने लिखी है और बाबर आप जानते हैं कि मुग़ल, जो मुग़ल काल है, मुग़ल सल्तनत है, मुग़ल वंश है, उसके जन्मदाता हैं, उसके संस्थापक के रूप में जाने जाते हैं। 1526 से इनका समय शुरू होता है मुग़ल काल का। अर्थशास्त्र जिसके रचयिताकार हैं, रचनाकार हैं चाणक्य। चाणक्य जिनको हम लोग कौटिल्य, विष्णुगुप्त के नाम से भी जानते हैं और इनकी जो कृति है वो है अर्थशास्त्र। और अर्थशास्त्र ये अर्थशास्त्र से संबंधित ना होकर एक राजनीति पर आधारित पुस्तक है। ये प्रश्न एग्जाम में बहुत बार आता है कि अर्थशास्त्र किस क्षेत्र से संबंधित है, तो आप अर्थशास्त्र देखकर सीधे अर्थशास्त्र का क्षेत्र लगा देंगे, लेकिन ये अर्थशास्त्र जो कृति है वो उस समय की वर्तमान राजनीति के बारे में बताती है। नेक्स्ट देखेंगे हुमायूं नामा। हुमायूं नामा गुलबदन बेगम इसकी रचनाकार हैं और हुमायूं की सौतेली बहन थी गुलबदन बेगम, उन्होंने हुमायूं की जीवनी लिखी हुई है। नेक्स्ट देखेंगे विनय पत्रिका। तुलसीदास जी भक्तिकाल के महान कवियों में से एक, रामचरितमानस जैसी महान कृति लिखने वाले गोस्वामी तुलसीदास जी, इन्होंने विनय पत्रिका नाम से कृति लिखी हुई है और ये काफ़ी बार पूछी गई है। विनय पत्रिका से आप समझ रहे होंगे कि इन्होंने भगवान से विनय की, अपने जीवन के अंतिम समय में उन्होंने विनय पत्रिका नाम से एक कृति लिखी हुई है। गीत गोविंद, जिसके रचनाकार जयदेव हैं, ये भी कई बार एग्जाम में पूछा गया है कि गीत गोविंद के रचनाकार कौन है, तो जयदेव। नेक्स्ट देखेंगे बुद्ध चरित। बुद्ध चरित अश्वघोष। बुद्ध चरित से आप समझ गए होंगे और अश्वघोष से, क्योंकि ये बौद्ध के, बुद्ध धर्म के संबंधित चीज़ है और बुद्ध धर्म से संबंधित है। महात्मा बुद्ध के चरित्र पर प्रकाश डालने के लिए अश्वघोष ने ये कृति लिखी हुई है। नेक्स्ट देखेंगे उन्नीस नंबर हमारा जो टॉप थर्टी में है, यंग इंडिया, इसको महात्मा गांधी जी ने लिखा हुआ है और उस समय के महात्मा गांधी जी ने जो हमारा युवा भारत है उसके बारे में बताया हुआ है इसमें। मालगुडी डेज, ये वा, ये वाला प्रश्न कई बार एग्जाम में आया हुआ है कि मालगुडी डेज ये किसकी कृति है या किसकी रचना है, तो आर के नारायण जी की ये काफ़ी प्रसिद्ध है। मालगुडी डेज ये कई बार एग्जाम में आई है और इंग्लिश से रिलेटेड है, इंग्लिश की कृति है, आप याद रखेंगे। काव्य मीमांसा चंद्रशेखर संस्कृत की कृति है काव्य मीमांसा, जिसके रचनाकार है चंद्र राजशेखर। आगे देखेंगे हर्षचरित्र, इसके रचनाकार है बाणभट्ट। बाणभट्ट हर्ष के दरबार के एक कवि थे और उन्होंने हर्षचरित्र नाम से एक सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती, सत्यार्थ प्रकाश दयानंद सरस्वती की एक बहुत बड़ी कृति है। उन्होंने इसको लिखा और उन्होंने अपने जो वक्तव्य है सत्यार्थ प्रकाश है उसको फिर हिंदी में लिखा और इसके साथ साथ उन्होंने भारत में वेदों की ओर लौटो का नारा दिया और पुनर्जागरण के क्षेत्र में इनका भी काफ़ी महत्वपूर्ण योगदान है। इन्होंने आर्य समाज की स्थापना की 1875 में दयानंद सरस्वती ने और इनका जो मूल नाम था वो मूल शंकर नाम से जाने जाते थे। बचपन का इनका नाम था मेघदूत। कालिदास की रचना है और कालिदास आप जानते हैं संस्कृत के महान कवियों में से एक, भारत के शेक्सपियर नाम से जाने जाते हैं। संस्कृत के महान कवि थे महाकवि कालिदास। इन्होंने मेघदूत नाम से एक अपनी रचना लिखी हुई है। नेक्स्ट है मुद्रा राक्षस विशाख दत्त। मुद्रा राक्षस एग्जाम में इतनी बार पूछा गया प्रश्न है कि आप इसको याद करके ही रखिए, कहीं ना कहीं एग्जाम में आपको जरूर मिलेगा कि मुद्रा राक्षस किसकी रचना है, तो विशाख दत्त नाम से एक राइटर थे, उनकी ये रचना है। नेक्स्ट देखेंगे हितोपदेश। हित और उपदेश, हितोपदेश की कहानियाँ हम लोगों ने पढ़ी होंगी, जो नैतिक शिक्षा का पाठ हम लोग पढ़ते हैं उसमें हितोपदेश की कहानियाँ रहती हैं और यही हितोपदेश की कहानियों के रचनाकार थे नारायण पंडित। हितोपदेश दुनिया की लगभग तीस से ज़्यादा भाषाओं में इसका अनुवाद भी हो चुका है और ये बच्चों के लिए और हम सब के लिए नैतिकता का ज्ञान पढ़ाने के लिए कहानियों का एक संग्रह है।
अंधा विश्वास, ये जो कृति है सागरिका घोष करके एक रचनाकार हैं और उन्होंने अंधा विश्वास नाम से एक पुस्तक लिखी हुई है। गाइड आर के नारायण, अभी देखा हमने मालगुडी डेज और उनकी दूसरी ये कृति है गाइड, या द गाइड या गाइड आर के नारायण की कृति है। ये भी कई बार एसएससी और यहाँ तक कि यूपीपीसीएस तक के एग्जाम में पूछा गया है कि गाइड किसकी रचना है, आर के नारायण की। उनतीसवां और तीसवां हम लोग देखेंगे, ये सूटेबल बॉय, ये विक्रम सेठ एक रचनाकार हैं और उनकी ये कृति है ये सूटेबल बॉय, ये काफ़ी प्रसिद्ध हैं और ये कृति उनकी काफ़ी चर्चा में रही है। इसको आप याद रखेंगे, एग्जाम में कई बार पूछा गया है इसको। और नेक्स्ट है लाइफ डिवाइन, अरविंद घोष। पहले मैंने आपको बताया कि डिवाइन लाइफ और डिवाइन लाइफ के रचनाकार थे शिवानंद और लाइफ डिवाइन के रचनाकार हैं अरविंद घोष। अरविंद घोष आप जानते हैं कि गरम दल के नेता थे। अरविंदो आश्रम नाम से उन्होंने पुदुचेरी में अपना आश्रम बनाया और फिर से अध्यात्म जीवन की ओर लौट गए। भारत के महान स्वतंत्रता संग्राम सेनानी थे। उन्होंने लाइफ डिवाइन नाम से एक अपनी कृति लिखी हुई है। तो ये थी टॉप थर्टी महत्वपूर्ण पुस्तकें और उनके लेखकों के बारे में। ये सभी के सभी प्रश्न एग्जाम में आए हुए हैं और आशा करता हूँ कि आप लोगों को ये तीस के तीस प्रश्न समझ में आए होंगे। आपने कहीं ना कहीं से पढ़ा होगा, फिर से पढ़ लीजिए और एक एक करके इनको याद करके रख लीजिए, कोई ना कोई एग्जाम में ज़रूर आएगी। हमारे चैनल पर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करिए और यदि आपको ये इन्फॉर्मेशन अच्छी लगती है, जानकारी अच्छी लगती है तो ज़रूर वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। कमेंट करके ज़रूर बताएं कि ये आपको इन्फॉर्मेशन, ये महत्वपूर्ण पुस्तकों से संबंधित टॉपिक आपको कैसा लगा। फिर मिलता हूँ ऐसे ही महत्वपूर्ण टॉपिक के साथ। तब तक अपना ख्याल रखिए, जुड़े रहिए हमारे चैनल के साथ। धन्यवाद।